राधे राधे दोस्तों आज मैं एक नहीं सबजी की रेसिपी आप लोगों को लेकर आई हूँ उमीर है आप लोगों को पसंद आई है यह कहिता है और इससे मैंने अच्छी तरह से चाको के चाहता से उपर से छिलका उतार रही हूँ आप सभी देखी रहे हैं मैं किस तरह से क चंबीकर चंफोबैड़ और अमने इसे चोटे-चुटे-च्छोटे पीसमें कटकर लूँगी और मैं पाणी में इसे उबा लूँगी तक यह अच्छी तरह से पक जाए मैंने इसे दे दिया है और ढ़कन भी लगा दिया है आप सभी देखी सकते पानी में अच्छी तरह से उबा ला गया है आप मैं एक चमच की सहता इसे उलट पुलट कर दूगी ताकि उपर नीचे एक हो जा और मैं चेक भी करूँगी चेक मैंने कर लिया है दोस्तों अच्छी इसमेक मसाले मिला देती हूँ धनियाजीरे के पाउडर दो चमच थुरी सी खीलाल मिर्च पाउडर नमक स्वाद अनुशार हल्दी पाउडर और मैं सभी मसाले को एक साथ मिला लूँगी और जो मैंने पेंट चरहा दिया है धो करके पेंट गर्म हो गए तो मैंने सरसों का तेल ढाल दिया है और जो मैंने मसाला तियार किया था आप मैं उसे अच्छी तरह से भूनूंगी मसाला मेरा भून चुका है और ठढ़ा भी हो चुका है अब मैं इसमें भरूंगी ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों इसे आप सुखे आप भी खा सकते हैं ग्रेवी बना के भी खा सकते हैं मैं इस भी सुखा ही बनाऊंगे फ्राय करके और इसी तरह से मैं सारे कैटे को भर लेती हूँ मैंने सभी कैटे को भर लिया है दोस्तों अब मैं अधर उसी पैन में फिर से तेल दे के जब तेल गर्म होगी तो मैंने इसमें कैटा सारा कैटा दे दूंगी एकी साथ में और इसे अच्छी तरह से फ्राय करूंगी दिखे एक तरफ से हो गया था मैं दुस्तरे तरफ से पलट रही हूँ अब मैं धरे धरे सारे कैटे को पलट दूंगी यहां तो मैं इसे कैता कहती हूं दोस्तों आप लोग क्या कहते हैं कमेंट करको जरूर बताइएगा मेरा कैता बन चुका है मैं गैस बंद कर दी हूं दोस्तों मैं इसे प्लेटिंग कर रही हूं यह रेसीपी आप लोगे कैसी लेगी दोस्तों कमेंट में जरूर बताईएगा यदि मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक और शेर बड़ किजिए